हेलो एवरीवन, मेरी मम्मा आज अचानक से घर पे आ गई और मुझे डांटने लगी कि अपनी वीडियोस तो इतनी बढ़िया बढ़िया बनाती है, मतलब कि एक से बढ़कर एक रेसिपीज़ मैं बनाती ही रहती हूँ और मम्मी बड़े चाव से देखती हैं और अचानक से आज आकर बोलने लगी कि मुझे कब खिलाएगी बनाकर। तो बस वो आ गई और मैंने उनके लिए बनाई है ये मसाला चटपटेदार चाप की रेसिपी। सोचा क्यों ना आप लोगों के साथ भी शेयर की जाए, आप लोगों को भी इसका स्वाद चखाया जाए ताकि आप ये रेसिपी देखें स्टेप बाय स्टेप पूरी और अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ इसको ज़रूर शेयर करें। और हाँ, बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे ज़रूर बताइएगा कि ये कैसी बनी है। और जितनी मेरी ये बढ़िया बनी है ना, उतनी ही बढ़िया ये आपकी ज़रूर बनेगी, वन हंड्रेड परसेंट। सबसे पहले मैंने चाप को कट कर लिया था और उसको हम लोग है ना बढ़िया से गरम गरम तेल में इसको फ्राई करेंगे जब तक इस पर गोल्डन बढ़िया सा कलर ना आ जाए। ये देखिए इस तरीके से, देखो चाप फ्राई करना कोई बड़ी बात नहीं है, सबको ही आती होगी चाप फ्राई करने। तो बस मैंने ऐसे दिखाने के लिए यहाँ पर आपको बता दिया है कि चाप हमारी एकदम गोल्डन गोल्डन सी गोल्डन ब्राउन होनी चाहिए चाप। ये देखिए सारी की सारी चाप मैंने यहाँ पर अब तेल में से निकाल दे रही हूँ। जो भी आप कुकिंग ऑयल यहाँ पर खाते हो उस तेल में आप यहाँ पर अपनी चाप को फ्राई कर लीजिए। मम्मी के आने के बाद फिर बातें शातें होती रहीं और फिर क्या था, बस फिर मम्मी ने, मम्मी का खुशी का ठिकाना नहीं था क्योंकि मैं मम्मी के लिए स्पेशल चाप बना रही थी, क्योंकि फिर यार मम्मी है आखिर मेरी, तो मम्मी के लिए इतना तो ज़रूर बनता है, है ना। तो उसके बाद मैंने क्या करा, यहाँ पर दही ली है आधा कप, फ्रेश दही थी। दही खट्टा नहीं होना चाहिए। जब भी मैं आपको बताती हूँ अपनी रेसिपीज़ में, जब भी आप दही यूज़ करें रेसिपीज़ में, सब्जी में, तो खट्टा बिल्कुल नहीं, दही नहीं होना चाहिए हमारा। उसके बाद मैंने यहाँ पर लिया है आधा कटोरी फ्रेश मलाई, जो दूध की हम दूध उबालने रखते हैं ना, जो ऊपर हल्की सी मलाई आती है, बस वही मलाई है, कोई और दूसरी मलाई नहीं है यहाँ पर। सिंपल जो घर पे उबाल कर दूध में मलाई निकलती है ना, वही यहाँ पर मैंने मलाई का यूज़ किया है। आधा कप दही है और आधा कप यहाँ पर मलाई है। अब यहाँ पर जाएंगे कुछ बेसिक से मसाले। कोई भी मसाला मैंने यहाँ पर मार्केट से स्पेशल नहीं लेकर आई हूँ, सारे मसाले बेसिक वाले हैं। आधा छोटा चम्मच है हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच है यहाँ पर लाल मिर्च का पाउडर जो नॉर्मली होती है, आधा छोटा चम्मच है कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच यहाँ पर मैंने डाला है गरम मसाला, आधा छोटा चम्मच मैंने यहाँ पर डाला है अमचूर का पाउडर। बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है, आप इसको ज़रूर से ज़रूर ऐड करें। इसके बाद मैंने डाला है यहाँ पर एक चम्मच भर करके किचन किंग मसाला। ये बेसिक से ही मसाले हैं जो सभी के किचन में, सभी के मसाले दानी में आराम से मिल जाते हैं। तो इन सभी मसालों के साथ अपने दही मलाई को बढ़िया से मिक्स करेंगे ताकि हर चीज़ बढ़िया से मिक्स हो जाए। और जो चाप हमने यहाँ पर फ्राई करी थी ना, बस बढ़िया से यहाँ पर जो चाप ली थी वो यहाँ पर हम डाल देंगे और उस चाप को भी बढ़िया से हम यहाँ पर मिक्स कर देंगे और उसको रख देंगे हम ढक करके आधा घंटा।
से एक घंटा, आधे घंटे में भी हो जाएगी। अगर टाइम है तो एक घंटा रख सकते हैं, नहीं तो आधे घंटे में परफेक्ट है। यहाँ पर आप नमक भी डाल सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा ही डालिएगा, क्योंकि हम वहाँ पर जब ग्रेवी बनाएंगे तो ग्रेवी में भी हम वहाँ पर नमक डालेंगे, तो नमक थोड़ा ध्यान से ही डालिएगा। मैं हल्का सा नमक ले रही हूँ। अब इसको मिक्स करके मैं रख दूँगी साइड में। तो मैं कह रही थी कि मम्मी के आने के बाद गपशप तो चली थी, लेकिन मम्मी को ना खाने के बाद बहुत ही मज़ा आया। जैसे कि आप देखेंगे कि जब मैंने इसको चाप को बनाया ना, मम्मी को एक तो जल्दी बहुत थी, आ जाती है ना तो फिर बस यही कहती हैं जल्दी करो जल्दी करो, जाना है जाना है। तो बस मेरी मम्मी को थोड़ी जल्दी ही रहती है। अब अब अपने घर जाने के लिए तो देखो सबको ही जल्दी रहती है। तो मम्मी बस आ गई थी मेरी थोड़ी सी डांट फरकार करने मेरे को। तो यहाँ पर मैंने मम्मी को थोड़ा समझाया बुझाया और फटाफट से मैंने चाप यहाँ पर बनाना शुरू कर दी थी। सोचा आप लोगों के साथ भी शेयर कर दूँ, तो जैसे मैंने पहले बताया तो वही मैं आप लोगों के लिए यहाँ पर वीडियो लेकर आ गई हूँ। तो गरम तेल में मैंने यहाँ पर फिर से एक स्लाइस किया हुआ प्याज भून रही हूँ। स्लाइस किया हुआ प्याज है, एक ही एक ही लीजिएगा, बड़ा साइज़ का था इसलिए काम चल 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 गया था मेरा। <laughs> ठीक है, अगर आप चाहें तो दो छोटे छोटे प्याज भी ले सकते हैं। प्याज को आप बढ़िया से ब्राउन होने दीजिए। और उसके बाद मैंने यहाँ पर लिए हैं बादाम। क्या था ना, काजू बच्चों ने घर में ख़त्म कर दिए थे, छोड़ते ही नहीं हैं बच्चे घर में, इसलिए मुझे यहाँ बादाम लेने पड़े। अगर आपके घर में काजू बच गए हों तो आप यहाँ पर बादाम की जगह काजू का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन हाँ टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं आएगा, है ना, बादाम का भी फ्लेवर अच्छा ही आएगा। तो यहाँ पर बढ़िया से मैंने फ्राई कर लिया है, ये देखिए प्याज को, प्याज बढ़िया सा ब्राउन हो गया। अब इसको हम प्रॉपरली ठंडा करके मिक्सी के जार में एक बढ़िया सा पेस्ट बना लेंगे। ठंडा होने के बाद ही आप इसको मिक्सी में डालिए, उससे पहले गरम-गरम बिल्कुल भी नहीं चलाइएगा, प्रॉपर ठंडा होने दीजिए। चलिए अब हम लोग जो करने वाले हैं नेक्स्ट है, मैंने हल्का सा यहाँ पर तेल कम कर लिया था क्योंकि इसमें हम डालने वाले हैं हम थोड़ा सा तेल और आधी बट्टी मक्खन की। ये देखिए बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है। आप प्लीज़ मक्खन के बिना तो बिल्कुल भी चाप मत बनाइएगा अगर आप चाप की रेसिपी बना रहे हो तो। मक्खन से बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है, जो फ्लेवर निखर के आता है ना वो नेक्स्ट लेवल पे चला जाता है। तो जैसे ही मक्खन मेल्ट होना लग गया है, मक्खन जलना नहीं चाहिए, हल्का सा मेल्ट होना शुरू हो गया, उसके बाद ही हम यहाँ पर कुछ खड़े मसाले डालेंगे। तेज़पत्ता है, हरी इलायची है, दालचीनी है, लौंग है और दो बड़ी काली इलायची है। जैसे ही ये सब चीज़ें चटक जाएंगी ना, उसके बाद मैंने यहाँ पर पहले से ही पीस के रखा हुआ था अपना मसाला, जो कि मैं बता देती हूँ मैंने क्या-क्या पीस के रखा हुआ था। ये हैंड ब्लेंडर मशीन है जो कि जल्दी से पीस लेते हैं हाथ से ही। तो यहाँ इसमें मैंने पीसा था एक छोटी सी प्याज, एक छोटा सा अदरक, और पाँच छः कलियाँ थी लहसुन की, दो हरी मिर्च थी और दो ही टमाटर थे। बढ़िया से मैंने इनको बारीक कद्दूकस कर लिया था, उतना ही ज़्यादा बारीक नहीं करा था, पेस्ट नहीं बनाया था मैंने, मतलब कि हल्का दरदरा सा रखा था। उसी से टेस्ट बहुत बढ़िया आता है और ग्रेवी भी उसी से बहुत बढ़िया बनती है। तो देखो मेरा तो यही है मानना, ठीक है, बाकी आपकी चॉइस है। अगर आप इसको बिल्कुल महीन करके लेना चाहते हैं तो पीस कर भी ले सकते हैं। बढ़िया से हम इसको अब फ्राई करेंगे टमाटर को, जब तक कि तेल सेपरेट ना हो जाए, ये बढ़िया से टमाटर जो है ना फ्राई ना हो जाए हमारे। जैसे ही टमाटर हमारे इसमें फ्राई हो जाएंगे उसके बाद तो फिर मम्मी ने मेरे पे चिल्लाना शुरू कर दिया था, जल्दी बनाओ जल्दी बनाओ। अब मैं क्या ही करती, तो फिर मुझे और थोड़ा जल्दी बनानी पड़ी। तो मैंने जल्दी के लिए यहाँ पर जो है चाप अपनी निकाल ली थी पंद्रह मिनट के अंदर अंदर ही, लेकिन उसके बावजूद भी बहुत बढ़िया चाप बनी थी, ठीक है। तो मैं <clears throat> यही बता रही थी कि जल्दी जल्दी के चक्कर में मैंने पंद्रह मिनट में अपनी चाप को जो है निकाल कर गर्मा गर्म तेल में डाल दिया यहाँ पर। और जो भी एक्स्ट्रा यहाँ पर मसाला वगैरह हो ना तो आप बढ़िया से पोंछ लीजिएगा, क्योंकि ग्रेवी में बहुत काम आने वाला है। आप देख सकते हैं मैं कितने अच्छे से पोंछ पाँच के यहाँ पर डाल रही हूँ। और बस बढ़िया से इसको हाई फ्लेम पर भूनिए जब तक कि तेल सेपरेट ना हो जाए या फिर दही मसाले जो भी हमने अपने चाप में डाले हैं ना बढ़िया से यहाँ पर भून ना जाए। ये देखिए कितनी बढ़िया लग रही है, जैसे ही हमने यहाँ पर दही और मलाई के साथ मिक्स करी ना चाप, इसका एक अलग ही फ्लेवर भी आ रहा है, खुशबू भी बहुत बढ़िया आ रही है मसालों की। और आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया लग रही है। तो मैंने इसको लगातार कम से कम पाँच मिनट के लिए हाई फ्लेम पर इसको पकाया है। नीचे से चिपकनी चाहिए नहीं चाहिए, अगर आपकी चिपक रही हो तो फ्लेम को आप थोड़ा सा कम कर लीजिए, लेकिन छोड़िएगा बिल्कुल भी नहीं। जैसे ही ऑल ऑयल हमारा यहाँ पर सेपरेट होने लग जाए तभी आप यहाँ पर अपना नेक्स्ट चीज़ करिए, नहीं तो आप इसको यहाँ पर फ्लेम को कम करके भी अपने मसाले को यहाँ पर भून सकते हैं। आप देख सकते हैं मैंने कितनी बार यहाँ पर मसाले को भूना है। वीडियो मैंने ज़्यादा भी तेज़ नहीं करी है, बिल्कुल भी फोर के फोर की स्पीड पे नहीं रखी है, ताकि आपके प्रॉपरली समझ में आए जैसी मेरी रेसिपी बनी है या फिर जैसी मेरी चाप बनी है मसाला चाप, आपके भी वैसे ही बने। तो लास्ट में मैंने थोड़ा सा यहाँ पर है ना कुछ मसाले डाल दिए थे। एक छोटा चम्मच डाला है धनिया पाउडर, वही नॉर्मल कश्मीरी मिर्च थी, हल्दी पाउडर था और थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर था। बेसिक मसाले मैंने चाप की में जब हमने मसाले रखा था तभी यूज़ कर रहे थे और थोड़े से मसाले यही हैं, नॉर्मल मसाले हैं। देखिए कोई भी मसाला मैंने बाहर से नहीं लिया है, ताकि आप भी आसानी से इसे घर में बना सकें। थोड़ा सा नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार और दो चम्मच भर के यहाँ मैंने ली है कस्तूरी मेथी। हल्की सी तवे तवे पे आप रोस्ट कर लीजिए और बस उसके बाद इसका फ्लेवर बहुत बढ़िया आता है। तो दो चम्मच भर के आप कस्तूरी मेथी डालिए, बहुत ही बढ़िया लगती है। और बस जिसमें हमने चाप को रखा था ना उसमें थोड़ा सा पानी घुमाइए और बस इसको इसमें डाल करके बढ़िया से एक से दो मिनट दो सेकंड के लिए यहाँ पर आप फ्राई कीजिए पानी के साथ, ताकि जो भी पानी है वो उड़ जाए।
ये देखिए, मतलब कि इतनी बढ़िया खुशबू उड़ रही थी, तो मुझे तो बहुत ही बढ़िया लग रही थी, मतलब कि जी में ऐसा पानी आ रहा था। तो फिर मैंने सोचा क्यों ना जब मम्मी आई हैं तो जब जब चाप बनी रही है तो चाप के साथ क्यों ना गर्मा गर्म नान या फिर पूड़ी हो जाए। तो मम्मी को नान मम्मी ने मना कर दी, फिर कहनी चलो पूड़ी के साथ हो जाए चाप। तो पूड़ी के साथ तो इतनी औसम लगी थी, इतनी औसम लगी थी कि मैं आपको क्या ही बताऊँ, ये तो आपको ट्राई करने के बाद ही पता चलेगा। अब जो हमने प्याज और बादाम पीस रखे थे ना भून कर, तो बस यहाँ पर वही मैंने पीस करके यहाँ पर लिया है। तो सारा का सारा जो प्याज और बादाम हमने पीसे थे उसका अब यहाँ पर मसाला डला है और इसका फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आएगा और जो हमारी ग्रेवी बनेगी ना उसकी जो रिचनेस आएगी बहुत बढ़िया आएगी। तो बस बढ़िया से जो मैंने मिक्सी के जार में पीसा था ना उसमें भी थोड़ा सा पानी डालकर एक्स्ट्रा सारा घुमा फिरा के अपनी इस ग्रेवी में ही डाल लिया है। कुछ भी वेस्ट नहीं जाना चाहिए। देखो ग्रेवी बना रहे हैं, थोड़ी एक्स्ट्रा भी बन जाएगी ना तो सुबह के लिए काम आ जाएगी, या फिर अगर आप मॉर्निंग में बना रहे हो तो शाम के काम आ जाएगी। माना कि अगर चाप भी ख़त्म हो जाए ना इसकी तो ग्रेवी ग्रेवी भी बहुत टेस्टी लगेगी, ग्रेवी भी कोई नहीं छोड़ने वाला, इतनी ज़्यादा टेस्टी यहाँ पर ये चाप बन रही है। तो बस थोड़ा सा पानी डाल के जो हमने पानी डाला था ना बस वहाँ पर मैंने वही पकाया है। और जैसे ही ऑयल सेपरेट हो गया है बढ़िया से, तो बस अपना जितना आपको पानी लेना है वहाँ पर आप अपनी ग्रेवी को एडजस्ट करते हुए पानी अपने सब्जी में लगा लीजिए। यहाँ पर मैंने आधा ग्लास पानी लगाया था। आधे गिलास पानी में ना तो ज़्यादा पतली मेरी ग्रेवी बनी थी ना ही बहुत ज़्यादा गाढ़ी। तो मैंने इसको ढक करके मुश्किल से पाँच से सात मिनट पकाया होगा मीडियम फ्लेम पर, लो नहीं, एकदम मीडियम फ्लेम पर मैंने पकाया था। और ये देखिए बहुत ही जल्दी बन करके तैयार हो गई थी चाप मेरी। और अब इसमें ज़्यादा कुछ नहीं करना है आपको, बढ़िया से तैयार है मेरी ग्रेवी वाली मसाला चाप। आप इसमें चाहे तो आप आधा छोटा चम्मच यहाँ पर गरम मसाला ऐड कर सकते हैं अगर आप स्पाइसी खाना पसंद करते हो। मैं तो बहुत पसंद करती हूँ, मेरी मम्मी भी बहुत पसंद करती हैं, तो मैंने यहाँ पर आधा छोटा चम्मच गरम मसाला डाल दिया था। उसके बाद थोड़ा सा धनिया के पत्ते हों तो वो आप डाल सकते हैं, लेकिन यहाँ पर हमने कसूरी मेथी डाल दिया है तो मैं नहीं चाहती कि आप कोई धनिया वनिया की किसी की ज़रूरत है, ये अपने आप में ही बहुत ही बढ़िया बनी है। तो गैस को मैंने यहाँ पर बंद कर दी और प्रॉपरली जब इसको ठंडा होने देंगे ना तो बहुत बढ़िया लगी ये चाप। मैं आपको सर्व कर देती हूँ। ये देखिए, मैं इसकी ग्रेवी दिखाना चाहती हूँ आपको। ये देखिए, बस मम्मी मेरे को पीछे से डांट ही लगा रही है कि जल्दी जल्दी से बना और मेरे को भूख लग रही है देख देख के ही। मैंने कहा आपसे ज़्यादा भूख मुझे लग रही है, तो मैंने तो यहाँ पर सर्व कर दी है और अपनी मम्मी को बैठा देती हूँ मैं साइड में ताकि वो गर्मा गर्म टेस्ट करें। और मैं आप लोगों के साथ आगे इसको शेयर करने वाली हूँ कैसे, वो आप आगे वीडियो में देखते जाइए। तो आप ग्रेवी की यहाँ पर देख सकते हैं कितनी ज़्यादा रिचनेस आई ग्रेवी में हमारे, एकदम मसाला होटल स्टाइल बनी है। तो यहाँ पर ये मैंने जल्दी जल्दी से आपको पूड़ियाँ दिखा दी कि मैं यहाँ पर पूड़ियों के साथ बना रही हूँ। आप चाहें तो राइस हो, उसके साथ भी बहुत बढ़िया लगेगी हमारी चाप, या फिर नान हो। नान की रेसिपी मैंने पहले अपने चैनल पर अपलोड कर चुकी हूँ, आप चाहें तो वो नान भी बना कर तैयार कर सकते हैं। लेकिन मैंने यहाँ पर सिंपल है ना पूड़ियों के साथ बनाया, औसम लगी है नंबर वन। मेरी मम्मी तो मज़ा ही आ गया, मतलब मेरी मम्मी मेरे को शाबाशी देने लगी, इतना मज़ा आया मम्मी को। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने गर्मा गर्म पूड़ियाँ तल ली हैं, तो जिस जिसको भी खानी है जल्दी से आ जाइए। एंड लुक एट दिस, ये गरम गरम पूड़ियों के साथ ये मसाला चाप बन कर के तैयार है। मम्मी ने उधर बढ़िया से खा लिया और मैं आप लोगों के साथ इधर शेयर कर रही हूँ, तो किस किस को खाना है जल्दी से आ जाइए। और इसको अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए वीडियो, ताकि उनको भी इस चाप का मज़ा उतना ही आ सके जितना कि मज़ा आपको आया है। तो गाइज़ मिलूँगी अगली बार एक नई रेसिपी के साथ, एक नई वीडियो के साथ। जब तक आप अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए। और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए, और जो भी मेरे चैनल पर पहली बार आए हों वो सब्सक्राइब किए बिना जाइएगा नहीं। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Take care and bye bye.